जैएं दोस्तों वंदे मातर हम दो हमारे बारा यह जो नई मूवी रिलीज होने वाली है अनुकपूर की इसको लेकर तो विवाद थम ही नहीं रहा है मतलब एक समय पारसा लग रहा था कि शायद इस मूवी को लेकर जो विवाद चल रहा है वो थम जाएगा लेकिन आप यकीन मानिये इसको लेकर जो विवाद चल रहा है वो कहीं से कहीं तक भी थमने का नाम नहीं दे रहा है राण आयूब ने इसको लेकर कुछ पोस्ट कर दिया जिससे कि और भी ज़्यादा सुर्खियों में आ गई अनुकपूर ने भी इस मूवी को लेकर काजिवाद कहीं है कि जिनको लेकर की लग रहा है कि नहीं मूवी में कुछ नहीं कुछ पॉजिटिव संदेश जरूर होगा लेकिन जो एक पर्टिकुलर कम्यूनिटी को टागट किये जाने की बात हो रही है उससे कई लोगों को परिशानी हो रही है और उसमें राणा यो बिल्कुल तरीके से सामने आई भी है अब ऐसे में क्या कुछ कहानी चल रही है इस पूवी के पीछे उस बारे में जरबात कर लेते हैं और कुछ एक टुटर रियाक्शन इस तरफ भी देखेंगे कि आखिर पबलिक इस समय क्या चाह रही है जनसंक्या नियंतरन कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने भारत सरकार से जवाब मागा है धर्म गुरू देवकी नंदन ठाकोर ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर जनसंक्या नियंतरन के लिए कानून बनाने की मांग करी है जनसंग के अविस्पोर्ट सम्मंदित इन चर्चाओं के बीच इसे मुद्धे पर आधारित एक फिल्म हम्दो हमारे बारा का ऐलान किया गया है फिल्म के निर्देशक कमल चंद्रा ने इसका पहला पोस्टर जैसे ही सोशल मीडिया पर शेयर किया कुछ लोग भड़ा गुटे उनका कहना है कि फिल्म इसलामफोबिया से एक ग्रसित नजर आ रही है इसके जरी जानमूच कर मुस्लिम समुदाय को निशाना मनाया जा रहा है पोस्टर को देखकर ऐसा लगता है कि केवल मुस्लिम ही इंदुस्तान में बढ़ती हुए आबादी के जिम्मदार है फिल्म हम्दो हमारे बारा का पोस्टर पर एक लाइन लिखी है जल्दी ही चीन को पीछे छोड़ देंगे इसके साथ ही अभिनेता अनिकपूर एक अपने किरदार में 14 अन्य लोगों में साथ नजर आ रहे है पोस्टर में दिख रहे हैं लोगों और फिल्म के सब्जेक के अधार पर कहा जा सकता है कि सभी एक ही परिवार के सदस्टे है इसमें दस महिला हैं और पांच पुरुश है फिल्म को रवी गुपता, बिरेंदर भगत और संजय नाकपाल ने प्रडियूस किया है कमल चंद्रा इसके निर्देशा के यह हमें समय ही बताएगा इस मुवी के सब्जेक पर सबसे पहले पत्रकार राणायूब ने सवाल उठाया और उन्होंने सेंसर बोर्ड और फिल्म के प्रडूसर्स की मनशा पर सवाल उठाते हुए लिखा कि सेंसर बोर्ड इस तरह के फिल्म के अनुवती आखिर कैसे दे सकता है जो मुसल्मानों को चंसंगेव स्पोर्ट के कारण के रूप में दिखाती है और कम्यूनिटी पर हमला करती है यह लोगों के बीच नफरत और इस्लामफोबिया फैला रहा है क्योंकि इस तरह की फिल्म में वो एक मुसलिम पर रिवार की छवी कॉपियों कर रहा है उनकी पोस्ट पर मिनी नईया लिखती है कि बॉलिवुड मुसल्मानों के खिलाब दुश्परचार जारी रखने की कुटल चाल का है मिस्सा है आपको फिल्म देखनी है तो साउथ सिनिमा की और रुख करें खासकर मल्ले अलम सिनिमा देखें हम दो हमारे बाराख डिरेक्टर कमल चंद्रा ने इन सभी आरोपो को दरकिनार करते हुए कहा कि उनकी फिल्म का पोस्टर रिवादत नहीं है इसे जानमूच का रिवादत बनाया जा रहा है उनका कहना है कि सही नियत और नजरी से देखने पर लोगों की उनके फिल्म का उद्दिश समझ में आ जाएगा चंद्रा ने इटाइम से बाचीत में कहा कि हम आपको आश्वासन देना चाहते हैं हम इस फिल्म के जरीए किसी समझा विशेश को टार्गेट नहीं कर रहा है मुझे पूरा भरोसा है कि जब लोग मौझूदा वक्त के सबसे एहम मुद्दे पर बनी इस फिल्म को देखेंगे तो उन्हें बहुत खुशी हो ये फिल्म बढ़ती हुए जनसक्या के मुद्दे पर है हम इसे किसी की भावना को ठेस पहुँचा है बिना बना रहे हैं फिल्म में किसी की भी तरफदारी नहीं की गई उन्होंना आगे कहा कि जब भी मुझे कोई अच्छी स्क्रिप्ट मिलती है तो मैं बहुत एक्साइटेड हो जाता हूँ मैं उस फिल्म को बनाने की प्लानिंग करता हूँ कोई भी क्रियेटिव आदमी ऐसी प्रासंगिक फिल्म बनाने के लेकर एक्साइटेड होगा आज एक समुधाय विशेश के लोग सोच रहे हैं हमारे फिल्म के जरीए उन्हे टागिट किया जा रहा है यदि हम किसी दूसर समुधाय को दिखाते हुए फिल्म बनाते तो वो भी यही बात कहते और मुझे ऐसा लगता है कि हमारे विचार और भाओं को जाहिर करने के लिए सिरिमा सबसे बहतरी नाद्धिया में मैं सभी से पील करता हूँ कि वो इसका मुद्दा ना वरा है जन संके विस्फोर्ट गमफीर मामला है लंबे समझ से हमारे देश को ये खा रहा है जब तक हम इसको कमीड़िता से नहीं लेंगे नहीं सोचेंगे तब तक हमारे देश उससाफ से उन्नती कर नहीं पाएगा जिस तरह से हम चाहते है मैं सभी सापील करता हूँ कि पोस्टर और फिल्म को सही नजरीय से देखे इसके आगे वो कहते हैं कि मेरा भी मानना है कि किसी फिल्म का आगलन उसके पोस्टर के जरीय नहीं होना चाहिए जब तक कि आप फिल्म नहीं देख लेते या फिर उसका ट्रेलर लाउंच नहीं हो जाता तब तक कोई भी प्रतिक लिया तोरित और आप रसंगे एक मानी जाएगी सोशल मीडिया पर इन देनों खुद को विक्टिम दिखाने का एक नया चलन चल पड़ा है हर दूसरे विक्ति किसी नहीं किसी चीज से आहती नजर आता है खासकर कर भी फिल्मों के मामले में लोग ज़्यादा ही कट्टर नजर आ रहा है किसी को फिल्मों के नाम से अपती है तो किसी को इस फिल्म के सब्जेक्ट से ख़ये लोग तो पहले ही एनुमाल लगा लगते हैं कि फिल्म में जाती है समुदा है किसका अपमान किया गया है ऐसे विचारों को प्रोसाहिद करने के बजाए हदोसाहिद किये जाने की बहुत जरूरत है इसके साथ ही फिल्म जगात को भी सोचना होगा कि बिना किसी तरह की विवाद को खड़े किये हुए अपने कंटेंट के दम पर बॉक्स ओवेस पर सफलता हासिल करने की कोशिश की जानी चाहिए वरना विवाद तो आजकल एक फैशन बन चुका है किसी भी फिल्म को प्रमोट करने के सबसे सस्ता जरिया बन चुका है इस फिल्म के पोस्टर लांचिंग इवेंट पर शामिल हुए अन्यू कपूर का एक बयान भी सुरक्यों में है लोग उनके इस बयान को लेकर उनको ट्रोल भी कर रहे है दरसल उन्होंने फिल्म लाल सेंच अड़ा को लेकर प्रतिक्रिया मागी गई तो उन्होंने कहा कि क्या वो क्या है? मुझे नहीं पता इसके बाद किसी ने उनसे कहा कि दूसरी फिल्मों पर कोई कमेंट नहीं इस पर अनुत अपाक से बोले नहीं, कमेंट वाली बात नहीं है, मैं फिल्म में ही नहीं देखता हूँ, ना आपकी ना पराई, बात खत्म, मुझे तो पता भी नहीं है कि कौन है यह, मुझे सच मुझे नहीं पता है कौन है यह, तो मैं क्या बता पाऊंगा मुझे इसका कोई आइडिया नहीं, वहीं अग बात भी बाते होना अभी तक खत्म नहीं हुई और बाते बदस्तूर चालूर अगर हमनों ट्विटर के ताफ रुक करें तो भावना अरूरा ने राणायूब के ट्वीट को लेकर लिखा है कि इंडिया औल्सो नीड्स हम दो हमारे बार लाइक फिल्म्स एट इंटर्वल्स इस क्योंकि राणायूब ने पीके को लेकर लिखा था कि पीके इस तो यूर्स लेट तो ओमाइगाओ बट इंडिया नीड्स फिल्म्स एट इंटर्वल्स इसके आगे निव इंडिया लिखते है कि शी इस कॉलिंग दे होल कम्यूनिटी अ बिगॉट अगर इसके आगे नि इसके आगे सोनान लिखा है कि I am one I had five Draupadi, I am one I had 353 King Dashrat, I am one I had 16,000 Lord Krishna यहाँ पर इसकी चीज को मॉक कर रही है मुझा आपको समझाने की जरूरत नहीं है इसके आगे वायर लिखते हैं कि LOL, first of all they are kings, secondly they existed thousands of years back and polygamy was the norm in the society, thirdly in today's artificial intelligence world, only one community wants to live according to the principles of Stone Age society of Arabia Samy लिखते हैं, now we are in endgame, there is no interval, respect each other's feelings and rituals, not particularly one and abuse other इसके आगे सलीम शेक लिखते हैं कि how many siblings Narendra Modi and Ajay Singh Bisht, Ravi Kishan, Dattatre, Hubabale and film actor Anu Kapoor, who married three times अच्छी बात अगाता ही है भायर ने भी Atman ने कहा है कि not at all, crap movies shown repeatedly became a pride factor for some, it is still for some and they still will take it and enjoy the movie, in fact movie may turn out that it will be so that it will be fun to have more मतलब देखिए, मतलब अलग अलग तर के प्रतिकरे हैं आप सामने आ रही हैं और पबलिक सीधे तोर पर ऐसी मूवीज को सपोर्ट करना चाहा भी रही है लेकिन बात वही होती कि कुछ लोग आते हैं और इस तरह कि दोरी चीज को पैदा कर देते हैं लोगों के दिमाग में कि पबलिक सोचने के लिए मजबूर हो जाती कि यार क्या जो चीज हम देख रहे हैं वो वाकई में वो सही है कि गलत है और यही भी इस वाल पैदा होता है वो आगे चलकर हर एक की चीज में इतने कनफिजन पैदा कर देता है कि समझने में ही मुश्किल पैदा हो जाती है कि कौन सी चीज वालत है और यही पर सारी चीज़ें आपको फसी हुई भी नज़र आएंगे मिरे सुदिन फ़लत नहीं जहीं शबाल